नमस्कार सारे राजाओं को, राजा बनना है। आज इस लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे कि कैसे किसी बच्चे के लिए हम एक अच्छा भविष्य प्लान कर सकते हैं, या कहिए कि वो कैसे education फील्ड में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। इसके लिए हमें कुछ देवता या कहें मनोभावों का उपयोग आएगा। देवता फिजिकल नहीं होते हैं। देवता केवल हमारे थॉट प्रोसेस को, हमारे सोचने की शक्ति को, हमारे किसी भी कार्य को करने की जो दिमागी शक्ति है उसे निर्धारित करते हैं। आज उन्हीं कुछ मनोभावों के बारे में हम इस लेक्चर में बात करेंगे। बच्चा या कहें मानवीय दिमाग, जिसमें हम डेटा स्टोर करते हैं और उसी डेटा में कुछ इंफॉर्मेशंस प्रोसेस करते हैं और फाइनल आउटकम लेते हैं। आप समझ ही पा रहे होंगे जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमें सबसे पहले किसी इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए एक स्टोरेज बैंक की आवश्यकता पड़ेगी। स्टोरेज बैंक देखा जाए तो डब्ल्यू थ्री का सुग्रीव, सुंदर ग्रीवा, आप इसके बारे में पढ़ेंगे ना, सुग्रीव ग्रहण करने की शक्ति, डब्ल्यू थ्री का देवता स्टोरेज बैंक का बहुत बड़ा काम करता है। किसी भी मानवीय दिमाग में अगर इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं हो पा रही है, वो भूल जा रहा है, कुछ भी बात है तो वो याद नहीं रख पा रहा, तो आपकी सबसे पहली नज़र डब्ल्यू थ्री के देवता वेस्ट में सुग्रीव के ऊपर जानी चाहिए। ये हो गया आपका स्टोरेज बैंक। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। किसी भी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के लिए इनसाइट्स आना, तो ये सिखी का काम है। ये इवन का देवता है, सिखी इसका नाम है, नॉर्थ ईस्ट पे विराजमान है। सिखी, इसे ऐसे कहें कि वो योगी जो शिखर पे है, जिसे सारी चीज़ों की नॉलेज है, तो ई वन का देवता सिखी। और आगे बढ़ते हैं, किसी चीज़ को प्रोसेस करने की मैंने बात करी, किसी इंफॉर्मेशन को क्रंच करने की मैंने बात करी, तो हमारा क्रंचिंग या हमारा मंथन जो करता है वो करता है ई सेवन का देवता। ईस्ट में एक ई सेवन का देवता है वृष नाम का। ये इंफॉर्मेशन को क्रंच करके उसके अंदर से आउटकम निकालने का काम करता है। ये तीन ऐसे मनोभाव हैं जो एक भवन में अगर संतुलित हैं तो व्यक्ति पढ़ने में रुचि लगाएगा।
उस इंफॉर्मेशन से कुछ क्रंच करके डेटा निकालने की कोशिश करेगा और उस डेटा को अपने अंदर स्टोर भी करके रखेगा। ये तीनों के तीनों बहुत इंपॉर्टेंट एनर्जी फील्ड्स हैं जिसमें ये कार्य होता है। फिर इसके सपोर्ट में भी कुछ एनर्जीज का हमें आवश्यकता पड़ती है। एक बच्चा जब कोई भी अच्छा कार्य करके आता है, ये कुछ ऐसी एनर्जीज हैं जो हमें केवल सपोर्ट के लिए आवश्यक पड़ती है। एक बच्चा कभी भी कुछ अच्छा कार्य करके आता है तो उसे मोटिवेशन या मोटिवेटेड रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इसमें हमारे लिए जो काम करती है एनर्जी वो है सविता, साउथ ईस्ट की पहली एनर्जी। ये केवल एक मोटिवेशन का भाव है, क्योंकि व्यक्ति जब भी ऊंचाइयों तक पहुँचने की कोशिश करता है वो तभी पहुँच पाता है जब वो मोटिवेटेड रहता है। इसी के साथ साथ एक और एनर्जी जो कि नॉर्थ वेस्ट में विराजमान है, जिसका नाम रुद्र है। रुद्र है, अगर आप वेदों में देखेंगे तो ये है हमारा मेडुला, जो हमारे दिमाग की दस वेन्स को गवर्न करता है। क्योंकि ग्यारह रुद्र कहे गए ना, तो ग्यारह रुद्रों में ये वो रुद्र है जो हमारी दस दिमाग की नाड़ियों को गवर्न करता है। तो रुद्र रुद्र बहुत इंपॉर्टेंट एनर्जी है, देखा जाए तो सहायक भी है। अगर हम साउथ ईस्ट के देवता सविता पे कार्य करते हैं तो जस्ट उसके करस्पॉन्डेंस में हमें रुद्र के ऊपर भी विचार करना चाहिए। और रुद्र जो इंफॉर्मेशन प्रोसेस करके हम जब भी उस पर कोई एक्शन लेते हैं तो वो बहुत सहायक होती है। इसी तरीके से ये पांच एनर्जी फील्ड्स हैं। अभी एग्ज़ाम्स भी आ रहे हैं और मैं चाहता हूँ कि अच्छे से अच्छे नंबर आए, तो अभी से तैयारी कर लीजिए ताकि हर एक बच्चा ऊंचे से ऊंचे मकाम को हासिल करे और पढ़ाई में अव्वल मार्क्स लेके आए। हमने इन्हीं के कुछ रेडी टू यूज़ पैकेट्स बना दिए हैं जिन्हें आप अपने घर में इंस्टॉल कर सकते हैं। ये कुछ पांच मनोभाव हैं, इनके ऊपर कुछ मेटल पीसेस, स्प्रिंग्स और कुछ देवताओं के कंपोजिशंस को बना दिए हैं। आप अपने घर पे स्वयं खुद लगा सकते हैं। और इसी के बारे में और ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो तेरह दिसंबर को एक ऑनलाइन कोर्स हो रहा है, उसमें इन्हीं पैंतालीस शक्तियों के और कॉम्बिनेशंस को समझना हो तो ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को फॉलो कर लीजिए या ऑफिस में इस नंबर पे कॉल करके आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।